मेरे प्रिय शिष्यों, साधकों और आज के हमारे सभी प्यारे नवीन दर्शकों, स्वागत है आप सभी का वृश्चिक राशि OCTOBER 2018 के राशिफल के इस विशेष कार्यक्रम में। सबसे पहले सभी वृश्चिक राशि वाले लोगों को मैं एक सफलता का गुरु मंत्र दे रहा हूं, जिसे अपनाइए, निश्चित रूप से लाभ मिलेगी। अगर आप उस इंसान की तलाश कर रहे हैं जो आपकी जिंदगी बदल देगा, तो आईने में स्वयं को देखिए, आप ही अपने आप को बदल सकते हैं और अपने जीवन को बदल सकते हैं। कोई परफेक्ट इंसान <clears throat> नहीं मिलेगा। इस महीने आपको कोई और मिले ना मिले, आप खुद से मिले ना मिले, लेकिन मां दुर्गा की शक्ति और भक्ति का आशीर्वाद आपको जरूर मिलेगा, क्योंकि नवरात्रा का महीना है। 10 से 17 महीने 17 तारीख तक लाभ मिलेगा। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम और उनकी मर्यादा और रावण की भक्ति से भी हमें सीख मिलेगी विजयदशमी के अवसर पर। इस महीने सभी वृश्चिक राशि वाले लोग <clears throat> अगर कोई यात्रा कर रहे हैं या कोई खरीदारी करना चाहते हैं, किसी प्रकार का शुभ या मांगलिक कार्य करना चाहते हैं, तो 18, 22, 24 और 25 तारीख आपके लिए शुभ रहेगी। <clears throat> इस राशिफल में आज आप जानेंगे कि ग्रहों का आपकी पोजीशन कैसी है, कौन से प्लेनेट है जो पोजीशन चेंज कर रहे हैं, बिजनेस और वेल्थ का हाल, जॉब एंड प्रोफेशन का हाल, माताओं बहनों और महिलाओं के लिए कैसा रहेगा यह महीना उसका हाल, स्टूडेंट और संतान सुख का हाल, सेहत और दुश्मनों का हाल। इसके साथ साथ अंत में मैं बताऊंगा सभी वृश्चिक राशि वाले लोग कौन सा ऐसा प्रयोग और उपाय करें जिससे अक्टूबर को आप यादगार बना सकें। सबसे पहले एक नजर आपकी इस महीने की कुंडली पर। इस पूरे महीने सेकंड हाउस में धनु राशि के शनि रहेंगे। थर्ड हाउस में 10 नंबर जहां लिखा मकर राशि के मंगल उच्च के रहेंगे, केतु के साथ ग्रहण दोष पर अंगारक दोष बनाएंगे। कर्क राशि के भाग्य स्थान में राहु विराजमान रहेंगे। बात करते हैं सूर्य और बुध की। सबसे पहले सूर्य की बात करते हैं। 16 अक्टूबर तक वो प्रॉफिट हाउस इलेवंथ हाउस में उच्च के बुध के साथ, मतलब बुध के साथ जहां है वहां रहेंगे, लेकिन 17 अक्टूबर से नीच राशि हो जाएंगे और वो भी ट्वेल्थ हाउस में चले जाएंगे। बुध 5 अक्टूबर तक इलेवंथ हाउस में रहेंगे, स्वग्रही मूल त्रिकोण राशि और उच्च राशि के, लेकिन 6 अक्टूबर से 25 अक्टूबर तक ये चले जाएंगे तुला राशि में शुक्र के साथ लक्ष्मी नारायण योग बनाएंगे। 26 अक्टूबर से मंथ एंड तक आपकी राशि में चले जाएंगे मंगल के घर में। शुक्र ट्वेल्थ हाउस में बहुत अच्छी पोजीशन में आपके लिए, और वहां पर बृहस्पति के साथ 10 तारीख तक शंख योग बनाकर रहेंगे। गुरु 10 अक्टूबर तक तो वहीं रहेंगे, लेकिन 11 अक्टूबर से बड़ा उलटफेर कर रहे हैं 13 महीने के लिए, जो कि आपकी राशि में आ जाएंगे। बहुत सुंदर राजयोग बनने वाला है। चंद्रमा जो कि बहुत बड़े राजयोग और दुर्योग बनाते हैं, 12 और 13 तारीख को वो आपकी राशि में ही गुरु के साथ महान गजकेसरी योग बनाएंगे। 15 और 16 तारीख को सेकंड हाउस में शनि के साथ विष दोष बनाएंगे। 17 और 18 तारीख को मंगल के साथ महालक्ष्मी योग, लेकिन केतु के साथ ग्रहण दोष भी बनाएंगे।
वहीं चार, पांच और इकतीस तारीख को नाइन्थ हाउस में राहु के साथ ग्रहण दोष बनाकर रहेंगे। अब हर महीने आपका, मेरा, हर आम और खास व्यक्ति का थोड़ा सा मानसिक अशांति, कष्ट या पीड़ा का समय रहता है। वो डेट्स मैं आपके लिए पहले से ही निकाल कर लेकर आया हूं। दो, तीन, उनतीस और तीस अक्टूबर को आठवें चंद्रमा, दस और ग्यारह अक्टूबर को बारहवें और बीस और इक्कीस तारीख को चौथे चंद्रमा रहेंगे। हो सकता है इन डेट्स में आपको कोई मानसिक अशांति क्या पीड़ा या तकलीफ हो जाए, तो आप अपना और अपनों का ख्याल एडवांस में रखें। बात करते हैं बिजनस एंड वेल्थ की। यह महीना बिजनेस में मिले जुले फल प्रतिपादित पिछली बार कर रहा था, इस बार बेहतर करेगा। <clears throat> अगर आपका व्यापार ट्रेडिंग का है और सीजनल है, कुछ त्योहारों से जुड़ा हुआ है, तो निश्चित रूप से बड़े लाभ की ओर आप आगे बढ़ रहे हैं। अगर आप ट्रेडिंग के साथ मैन्युफैक्चरिंग यूनिट डालना चाहते हैं तो निश्चित रूप से गुरु आपको आशीर्वाद दे रहे हैं। आपका किसी पार्टी के पास पैसा फंसा हुआ तो ग्यारह अक्टूबर के बाद प्यार मोहब्बत से आप उसे निकाल भी सकते हैं। लेकिन फिर भी इस महीने शनि की साढ़े साती का लास्ट पार्ट चल रहा है, इसलिए आपको पैसा फंसना, नुकसान और धोखा, सरकारी कोई तकलीफ आपको आ सकती है, इसलिए अपने लीगल डॉक्यूमेंट को ध्यान रखें। कोई बड़े मुनाफे की तरफ आपको सौदा मिल सकता है, लेकिन आपकी गलती, आपके आलस्य, आपके एंग्जाइटी की वजह से सौदा कैंसिल भी हो सकता है। इसलिए अलर्ट रहें, पूरी ईमानदारी से अपना काम करें। इस अवधि में यदि कहीं आपको बाहर जाना पड़े, आपको यात्रा करनी पड़े, <clears throat> अपने बिजनेस में एक्सपांशन के लिए कोई नई मशीन खरीदनी पड़े, इक्विपमेंट खरीदना पड़े, प्रॉपर्टी खरीदनी पड़े या आपको कोई गाड़ी खरीदनी पड़े तो जरूर खरीदिए। बेहतर अपने बिजनेस के काम के लिए जो काम आ सकती चीजें उनको खरीदना चाहिए। आप अपने बीमार पड़ी मील को, बीमार पड़े व्यापार को नई स्पीड दे सकते हैं, थोड़ा सा परिवर्तन करके। परिवर्तन क्या है यह आपको सोचना होगा। इस महीने कर्जा कम होगा, खर्चे बढ़ेंगे, इनकम भी बढ़ेगी, लेकिन कुल मिलाकर लाभ ही लाभ मिल सकता है। बस आप अलर्ट रहें। आपको शनि की साढ़े सात ही चल रही है, इसलिए डिले ज्यादा होगा। तो हम अगर वर्क प्लेस पर मेहनत ज्यादा करें, टाइम ज्यादा अपना लगाएं और फालतू चीजों से बचें, प्रोडक्टिव काम करें तो निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। बारह, तेरह और अठारह तारीख आपके लिए बहुत शुभ हो सकती है। बात करते हैं जॉब एंड प्रोफेशन की। मंथ स्टार्टिंग ऑफिस में अनुकूलता लिए हुए हैं, इस कारण आप अपनी नौकरी में पूरे महीने की अगर कोई प्लानिंग करनी है तो पहले सप्ताह दस दिन में खूब मेहनत करके प्लानिंग कर लीजिए ताकि आप उसे इंप्लीमेंट कर सकें। थोड़ा रिसर्च करिए, जो ऑफिस आपको सैलरी देता है, मुनाफा देता है, उसके लिए जब भी मौका मिले रिसर्च जरूर करनी चाहिए और फिर उसका डेवलपमेंट करना चाहिए। जरूर नहीं कि सारे डिसीजन आपके बॉस लेंगे, बॉस को क्या डिसीजन लेना चाहिए यह आपकी काबिलियत। वृश्चिक राशि वाले लोग बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, उन लोगों को एक बेटर प्लान बनाकर अपने बॉस को देना चाहिए ताकि आपका और बॉस का दोनों का डेवलपमेंट हो सके। नौकरी पेशा लोगों के लिए नौकरी के हालात में सुधार होगा। कार्यस्थल पर <clears throat> काम के अलावा बहुत सारी एंटरटेनमेंट की चीजें भी होगी जिससे महीना बहुत अच्छे ढंग से गुजर जाएगा। हाँ, बीच बीच में जो चंद्रमा और बैड डेट्स मैंने आपको बताई उसमें ध्यान रखें, उसमें किसी से झगड़ा, ऑफिस में षड्यंत्र का शिकार भी आप हो सकते हैं। अलर्ट रहेंगे तो ठीक रहेगा। लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं और क्या कर रहे हैं उस पर आपका ध्यान नहीं जाना चाहिए। आप अपने बारे में क्या सोचते हैं और क्या काम करें वो करिए। पदोन्नति और सैलरी इंक्रीमेंट भी हो सकता है।
सीनियर्स आपकी प्रशंसा करेंगे, ऑफिस के सबॉर्डिनेट्स आपसे ना खुश रहेंगे, उनको अपना काम करने दें, लेकिन फिर भी उनसे प्यार मोहब्बत से पेश आकर उनको खुश करने की कोशिश करिए। पांच, सोलह और इकतीस तारीख आपके लिए कुछ डिस्टर्बेंस कर सकती है, ध्यान रखिएगा। कॉम्पिटिटर से बच के रहें, अपना काम करते रहें। आगे बढ़ते हैं, माताओं, बहनों और महिलाओं की बात करते हैं। पारिवारिक मामलों में यह मंथ आपके लिए बेहतर परिणाम देने वाला रहेगा, क्योंकि आपको नवरात्रि और विजयदशमी बहुत बड़ा आशीर्वाद देने जा रहे हैं। कोशिश करें कि आप अगर झगड़ा फसाद करते हैं, क्योंकि कई बार वृश्चिक राशि वाले लोग गुस्सा भी कर लेते हैं, इरिटेट भी हो जाते हैं, कुछ कर्कश वाणी का इस्तेमाल कर लेते हैं, जिससे घर का वातावरण खराब होता है। मैं चाहता हूं कि आप इस महीने किसी प्रकार का लड़ाई झगड़ा वैसे भी नहीं करना चाहिए। इस महीने नवरात्रि के समय में अपने पति को, परिवार को, माता पिता को, सास ससुर को पूरा खुश रखिए, फिर देखिए आनंद ही आनंद कैसे जीवन में आता है। दूसरा, जलन की भावना आपके अंदर थोड़ी बहुत रहती है, उसे बाहर निकाल देना चाहिए। हर किसी इंसान के जीवन में अच्छा और बुरा वक्त जरूर आता है। किसी की हंसी खुशी, हंसी का पात्र आप नहीं बने कि आप किसी के दुख में हंसी खोजें, नहीं। अगर आप लड़की हैं, आपकी शादी का वक्त आ चुका है, निश्चित रूप से इस महीने आपको मां दुर्गा ऐसा आशीर्वाद देगी कि आपको बेहतर वर मिलेगा। सगाई और विवाह की बात पक्की हो सकती है, चल सकती है। अगर आप किसी प्रकार के घरेलू महिला हैं और आप काम करना चाहती हैं तो काम के लिए जॉब और बिजनेस के जो मैंने अभी आपको बताया वो सब आपके लिए कामदायक, आरामदायक तरीके से काम में आप आगे बढ़ सकती हैं। ननंद और भाभी के बीच आपके विशेष तीखी बहस हो सकती है। आपके खुद के मायके में किसी को कोई तकलीफ हो सकती है, इसके लिए आपको विशेष अलर्ट रहना चाहिए या आपकी सेहत खराब हो सकती है। वाणी और अपने कर्मों पर नियंत्रण रखें। सबसे ज्यादा स्वार्थी बनना चाहिए आपको, अपना ख्याल सबसे पहले रखें। चार, पंद्रह और इकतीस तारीख आपको थोड़ा सा संभल के चलना होगा। <clears throat> बात करते हैं <clears throat> स्टूडेंट और संतान सुख की। स्टूडेंट के लिए मंथ काफी अच्छा रहेगा। यह मंथ आपके मैनेजमेंट और साइंस से जुड़े हुए स्टूडेंट को बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। जो लोग म्यूजिक, एंटरटेनमेंट ऐसी कोई पढ़ाई कर रहे हैं, मीडिया की पढ़ाई कर रहे हैं, उन लोगों को बड़ा काम मिल जाएगा। घर परिवार के लोग यथाशक्ति आपका सहयोग जरूर करेंगे। इस महीने अगर आप बड़ा, बाहर पढ़ाई करना जाना चाहते हैं, कोई स्पेशल खर्चा आपका आ चुका है, निश्चित मानिए माता पिता से कष्ट जरूर होगा, लेकिन काम आपका जरूर होगा। आप याद रखिएगा कि आपके माता पिता ने आपको पढ़ाई करने के लिए अपनी खुशियों को छोड़ा है। कहीं ऐसा ना हो कि आप अपनी खुशियों के लिए पढ़ाई को छोड़ दें और माता पिता के सपनों को चकनाचूर कर दें। अलर्ट रहिएगा। आप इस महीने किसी प्यार, इश्क और मोहब्बत, किसी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के चक्कर में अपने एजुकेशन को डिस्टर्ब करेंगे। तुला यानी तराजू की तरह बैलेंस करके चलना होगा, वरना आप डिस्टर्ब और डिस्ट्रैक्ट जरूर हो जाएंगे। दो तीन डेट बता रहा हूं जिससे आप ध्यान रखिए। बारह, सत्रह और अठारह तारीख आपके लिए बहुत शुभ हो सकती है। स्पेशल कोई काम करना हो तो कर सकते हैं। हेल्थ एंड एनिमीज की बात करते हैं। मंथ के स्टार्ट में आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, लेकिन सत्रह अठारह तारीख के आसपास आपका स्वास्थ्य डिस्टर्ब हो सकता है। आंखों में तकलीफ हो सकती है, मसल पेन हो सकता है, शरीर में थकान, आपको एनर्जी की कमी महसूस होगी। इसके लिए एंड जो विटामिन्स और मिनरल्स प्रॉपर मात्रा में लीजिए, पानी पीजिए, गुनगुना पानी पीजिए। साथ में आपको प्रोटीन और विटामिन्स का पूरा ध्यान रखना चाहिए। डाइट प्रॉपर बनाइए, स्फूर्तिवान रहिए।
क्योंकि शरीर आपको सब कुछ देता है और मन आपको अच्छी जिंदगी देता है, तो क्यों नहीं हम शरीर और मन के बारे में भी सोचें, उनको बेहतर भोजन दें। देखिए फिर चमत्कार शरीर आपके लिए कितना अच्छा काम करता है। <clears throat> इस महीने कुछ बेकार के कामों में आप उलझ सकते हैं, इरिटेट होकर जल्दी गाड़ी चलाएंगे, नुकसान होगा, बचना चाहिए। कुछ डेट बता रहा हूं जिसका ध्यान रखिएगा आप। पंद्रह, सोलह और इकतीस तारीख को विशेष सावधान रहना है स्वास्थ्य और चोट को लेकर। बाकी सब ठीक है। उपाय की अगर बात करें तो सभी वृश्चिक राशि वाले लोगों को दस अक्टूबर से सत्रह अक्टूबर तक नवरात्रा की घट स्थापना में पूरे परिवार सहित बैठना चाहिए। मां दुर्गा की शक्ति को लेना चाहिए। शराब, सिगरेट और मांस के और साथ में गाली गलौज बुरे काम से दूर रहना चाहिए। मां शैलपुत्री की पूजा करें और नौवें दिन पर विशेष यज्ञ और हवन करना चाहिए। सत्रह अक्टूबर को घर परिवार छोटी कन्याओं को खाना खिलाएं, पूरे परिवार सहित उनका आदर सम्मान करें और उनको लाल कोई ड्रेस उनको देना चाहिए, कोई स्पेशल भेंट देनी चाहिए और आशीर्वाद देना चाहिए। अठारह अक्टूबर विजयदशमी के अवसर पर आपको हनुमान जी को चमेली का इत्र अर्पित करना चाहिए और ओम दुर्वाय ओम रुद्राय नमः मंत्र का ग्यारह बार जाप वहीं पर करना चाहिए। वहीं बीस अक्टूबर को पापांकुशा एकादशी पर कनक धारा स्तोत्र का पाठ करें और मां लक्ष्मी जी पर अभिषेक करें। चौबीस अक्टूबर शरद पूर्णिमा के दिन मंगल देव से संबंधित वस्तुओं का दान करें। ऐसा करने से समस्त कष्ट दूर होंगे और इस महीने मनोकामनाएं पूर्ण होगी। मैंने तो अपना काम पूरा किया है। अगर आप चाहें तो एक दो छोटे छोटे काम हमारे लिए भी कर सकते हैं। हमारे कार्यक्रम को पसंद करते हैं तो सब्सक्राइब, लाइक और साथ में ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में शेयर करें। दूसरा काम, आपको अगर इस कार्यक्रम से प्यार है या कोई और आप सुविधा चाहते हैं, कुछ बताना चाहते हैं, तो वैल्यूएबल थॉट्स और कमेंट्स हमें ज़रूर लिख भेजें। आपका यह महीना यादगार गुजरे, आपके हर मनोकामना पूर्ण हो, यही मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं और अपनी वाणी को यहीं विराम देने के लिए इजाजत देना चाह लेना चाहता हूं। बहुत बहुत शुभकामनाएं, प्यार भरा नमस्कार और आशीर्वाद।
श्री गणेश रिद्धि और सिद्धि के दाता, जो कि सभी देवी देवताओं में प्रथम पूजनीय है। लेकिन क्यों, ये जानना बेहद जरूरी है। उसके लिए 10 दिवसीय हमने लाइव टेलीकास्ट के माध्यम से रिद्धि सिद्धि दाता गणेश महोत्सव को लाइव करेंगे अपने आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र जोधपुर से। हम जानेंगे कि गणेश जी की सूंड दाईं होनी चाहिए या बाईं होनी चाहिए। ये एक बड़ी भ्रांति है लोगों की, वो भी मैं दूर करूंगा। हम बात करेंगे कि गणेश जी को हम बड़े हर्ष और उल्लास से गणेश चतुर्थी पर लाते हैं और 10 दिन की पूजा के बाद उन्हें बहते जल में या जल में प्रवाहित कर देते हैं। इसके पीछे आखिर राज क्या है?
और मेरी कोशिश रहेगी कि आपकी हर जिज्ञासा को मैं शांत कर सकूं और वो जानकारी आपको दे सकूं जो आपके लिए जानना ज़रूरी है। तो बने रहिए हमारे 10 दिवसीय इस विशेष महोत्सव में। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे जोधपुर कार्यालय में संपर्क कर सकते हैं और पूरी जानकारी ले सकते हैं। आओ हम सब मिलकर गणेश महोत्सव को यादगार बना लें और अब कष्ट और दुखों से 100% और हमेशा के लिए छुटकारा पाने के लिए एक संकल्प लेते हैं और आगे बढ़ते हैं और गणेश जी हमारी मनोकामना जरूर पूरी करेंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। आप हमारे इन कार्यक्रमों को जरूर देखें और अपने जीवन को सार्थक बनाएं।
Gurudev Suresh Shrimali जी से व्यक्तिगत मिलने के लिए संपर्क करें।
मेरे प्रिय शिष्यों, साधकों और आज के हमारे सभी नवीन दर्शकों, मेरी कोशिश रोजाना ये रहती है कि आप लोगों को ज्योतिष, आध्यात्म और गोचर के आधार पर कुछ ऐसी विशेष जानकारियां दूं जो आपके लिए जानना जरूरी है, जिससे आप अपनी जिंदगी को बेहतर बना सकते हैं। लेकिन आपके पास कुछ समस्याएं हैं और मेरे पास समाधान है। आपका और मेरा मिलन कैसे हो, इसके लिए मैं विशेष प्रयास हमेशा करता हूं। आपने देखा होगा हाल ही के दिनों में मैंने कुछ लाइव टेलीकास्ट के माध्यम से आप सभी के जिज्ञासाओं को लिया था, प्रश्नों को लिया था। कोशिश मेरी रोज कमेंट्स के माध्यम से भी रहती है कि आपको बेहतर ढंग से जवाब दिया जा सके। लेकिन जो लोग मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं, मैं आ रहा हूं आपके शहर आपसे मिलने के लिए। अगर आप उन शहरों में रहते हैं, उसके आसपास रहते हैं और मुझसे मिलना चाहते हैं, तो दिए गए नंबर पर संपर्क करके अपॉइंटमेंट की एक प्रक्रिया से गुजर के आप मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं। कुछ डेट्स दे रहा हूं जिसे आप नोट कर सकते हैं। 7 और 28 सितंबर मुंबई, 8 सितंबर नागपुर, 9 सितंबर पुणे महाराष्ट्र, पंद्रह, पंद्रह सितंबर सूरत, 16 सितंबर अहमदाबाद, 22 सितंबर काठमांडू नेपाल, 23 सितंबर को गुड़गांव और 29 सितंबर को बड़ौदा गुजरात में आप सभी मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं। मैं करूंगा आपका स्वागत। आप सभी पर्सनली मिलते हैं तो आप और हम मिलकर गुरु और शिष्य की इस परंपरा को परंपरा को बहुत बड़े मुकाम तक पहुंचा देंगे। बहुत बहुत शुभकामनाएं, प्यार भरा नमस्कार और आशीर्वाद।
पितृदोष, यह नाम हमने कई बार सुना है और जब भी कोई विपत्ति हमारे ऊपर आती है, घर परिवार पर आती है, तो हम बात करते हैं कि शायद हमारे कुंडली में पितृदोष है। तो ये पितृदोष आखिर है क्या? जैसे पितृदोष क्या होता है, उसका कारण और निवारण जानेंगे। कैसे कुंडली में हम जानें कि पितृदोष है, और साथ में हम अपने जीवन में आ रहे कष्टों को पितृपक्ष में कैसे दूर कर सकते हैं। इसके साथ हमने प्रण लिया है, संकल्प लिया है कि 15 दिवसीय विशेष पितृदोष के अवसर पर, पितृपक्ष के अवसर पर, श्राद्ध पक्ष के अवसर पर आपकी मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए, आपको पूर्ण रूप से पितृदोष से मुक्त करने के लिए अपने पंडितों की टीम के द्वारा आपके नाम, माता पिता और गोत्र के नाम से, आपके पितरों के नाम से आपको उस दोष से मुक्ति दिलाने के लिए विशेष व्यवस्था का आयोजन किया गया है, जिसमें आप सभी हमारे जोधपुर कार्यालय में संपर्क करके पूरी जानकारी उस साधना के बारे में भी हासिल कर सकते हैं। इस कार्यक्रम में आप कैसे भाग ले सकते हैं, आप अपने घर बैठे Facebook और यूट्यूब के द्वारा लाइव टेलीकास्ट के माध्यम से आप अपनी पूजा को देख पाएंगे, आप अपनी विशेष पितृदोष की मुक्ति की पूरी प्रक्रिया को देख पाएंगे। मुझे 100% यकीन है कि इस बार हम पितृदोष से मुक्ति पाकर रहेंगे और अपने पितरों को प्रसन्न करके रहेंगे। अंजलि भर पानी से पितृदोष शांत हो सकता है, पितृ तृप्त हो सकते हैं। हम करेंगे आपके लिए यह विशेष प्रयोग। बस आप एक टेलीफोन करिए और पूरी जानकारी हासिल करिए। मुझे पूरा यकीन है कि हम इस बार पूर्ण रूप से पितृदोष मुक्त हो पाएंगे।
वह समय आ गया है जिसका हम सभी को वर्ष भर रहता है इंतजार। शुरू हो रहे हैं विघ्नहर्ता मंगलकर्ता गणपति बप्पा के वो 10 सौभाग्यशाली दिन, जिसके साथ होगा मन्नतों के देवता गणपति का गृह प्रवेश, जिससे आपके घर आएंगे रिद्धि सिद्धि बुद्धि सौभाग्य और दूर हो जाएंगे आपके सारे विघ्न। अष्ट सिद्धिदायक गणपति सुख समृद्धि यश ऐश्वर्य वैभव बुद्धि और ज्ञान के देवता का आगमन करने के लिए हम सभी रहे तैयार। उस महापर्व पर जिसे हम गणेश चतुर्थी के नाम से जानते हैं। शुरू हो रहा है गणेश महोत्सव। लोगों ने बप्पा को घर लाने की तैयारी कर ली है। गणपति का प्यार और आशीर्वाद आप पर बना रहे और पूरे वर्ष आपके घर में सुख समृद्धि रहे। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 0291-2432625, 9829026625, 8955896625। Email info at the rate graho ka khel dot com dot I N, website W W W dot graho ka khel dot com dot I N.